युक्रेन के संकट के आरम से ही हमने तुरंत युद्ध विराम का आहवान किया और इस बात पर जोर दिया था कि विवात को और सुलजाने के लिए बाच्चित ही एक मात्र उपाय है हमारा मानना है कि इस युद्ध में कोई विजई पार्टी नहीं होगी अजय कोई पार्टी नहीं होगी एक में कोईवाद कर्दिए विजब कर दोड़कित पेवाद कि विवादी एक मात्र जाच्चित ही है जियो पुलिटिकल घटाओं ने भी दिखाया कि विश्व की शान्ती और स्थिर्ता कितनी नाजुक स्थिती में हैं और सभी देश कितने इंटर कनेक्टेड हैं। युक्रेन के संकट के आरम से ही हमने तुरंत युद्ध विराम का आहवान किया और इस बात पर जोर दिया था कि विवाद को और सुलजाने के लिए बाच्चित ही एक मात्र उपाय है। हमारा मानना है कि इस युद्ध में कोई विजई पार्टी नहीं होगी, सभी को नुक्षान होगा, इसलिए हम शान्ती के पक्ष में हैं। युक्रेन संगर से उत्पन उथल पोथल के कारण तेल की कीमत आस्मान छू रही है, विश्व में ख़ड्यान और फर्टिलाजर की भी कमी हो रही है, इससे विश्व के हर परिवार पर बोज पड़ा है, किन्त विकासिल और गरीब देशों पर इसका असर और घंबीर होगा इस संगर्स के हुमेनिटरियन इंपेक्ट से है, भारत बहुत ही चिंतित है, हमने अपनी तरफ से युक्रेन को मानविय सहायता भेजी है, हम अन्य मित्रत देशों को भी अन्य निर्यात, तेल आपूर्ती और आर्थिक सहायता के माद्यम से मदद करने की कोशिश कर रहे हैं ने जिर्षिक अर्वकराष से तर्वकराथ डिए्डिक को植़ नेी बाहे हैं तर्वकरे नेप्स एन्य रुर्प अक्री अन्य विप्रिए्ट अ्वकर्न अन्य वेल्गिश्वां प्रश बैक्रेश जरीश नेब्क्राश चर्वाम प्रूंच्षा उब्षिए मैं अन वीर Nochmal an den russischen Präsidenten zu appellieren, stoppen Sie diesen Krieg, beenden Sie das sinnlose Töten, ziehen Sie Ihre Truppen aus der Ukraine ab. Die Bedeutung einer regelbasierten Ordnung in der Welt macht dieser Krieg uns allen noch einmal ausdrücklich klar. Wir sind uns einig, dass Grenzen nicht mit Gewalt verschoben werden dürfen und dass die Unverletzbarkeit von Grenzen und die Integrität und Souveränität der Nation außer Frage stehen muss. Worum es geht, darüber haben wir beide uns sehr sorgfältig unterhalten, ist, dass wir miteinander eine bessere Zukunft erreichen, aber eben nicht indem wir Kriege gegeneinander führen, sondern indem wir wirtschaftliche Entwicklung und gemeinsame Entwicklung wirklich machen, klar ist, und wiederum werden. झाल झाल झाल